नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए वीडियो में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गेहूं के आटे से बहुत ही ज़्यादा चटपटा और कुरकुरा नाश्ते की रेसिपी। तो यहाँ पर गेहूं का आटा लेना है, आप अपने आवश्यकता अनुसार से एक कप, दो कप जितना भी आप बनाना चाहते हैं नाश्ता, गेहूं का आटा ले लीजिए। ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और इसको बनाने में आपको बहुत सारे चीज़ों की ज़रूरत नहीं होगी और नाश्ता बहुत ही अच्छा कुरकुरा भी बनता है। तो यहाँ पर गेहूं के आटे को अच्छे से छान के ले ली हूँ। ये घर का पिसा हुआ आटा है तो इसको थोड़ा सा छानना ज़रूरी होता है। आप चाहें तो नाश्ता मैदे में भी बना सकते हैं। और हमारा नाश्ता जो है बहुत ही अच्छा कुरकुरा बने, खस्ता बने, इसके लिए इसमें डालूँगी सूजी। आपके पास बारीक वाला सूजी है तो आप डायरेक्ट इसको डाल सकते हैं सूजी को, और यदि बहुत ज़्यादा मोटा वाला आपके पास सूजी है तो आप थोड़ा सा सूजी को बारीक कर लीजिएगा मिक्सर जार में डाल के। तो दो कप आटा में देखिए हमारे पास जो है सूजी वो बारीक वाला है तो डायरेक्ट ही इसको डाल दूँगी, इसको पीसने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर दो चम्मच सूजी हमें गेहूं के आटे में डालना है। आप लोग वीडियो को ज़रा सा भी स्किप ना करें, पूरा ही वीडियो देख जाए, छोटा सा वीडियो है, लेकिन आप जब अच्छे से समझ के नाश्ते को बनाएंगे ना तो बार-बार बनाना चाहेंगे, ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी सारे के ही टेस्ट आपको इस नाश्ते के अंदर मिलेंगे। सूजी डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर दिए हैं। अब इसमें डालना है हमें नाश्ता हमारा बहुत ही अच्छा खस्ता बने, कुरकुरा बने, इसके लिए इसमें डालना हमें दो चम्मच तेल। तो आप यहाँ पर रिफाइंड तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप चाहें जो भी खाते हैं, आप अपने किचन में जो भी इस्तेमाल करते हैं तो उसका दो चम्मच डाल लीजिएगा, छोटे चम्मच से, बड़ा चम्मच से डाल रहे हैं तो आप एक चम्मच ही डालिएगा। और अच्छे से इसको एक बार मिक्स करना है जिससे कि आटा में बराबर तेल जो है लग जाए चारों तरफ और सूजी भी अच्छे से आटा में मिक्स हो जाए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करती हूँ हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके bell icon प्रेस करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। जो मैं जानती हूँ जानती हूँ आपके साथ शेयर करती हूँ दोस्तों, तो आप लोग भी अपना प्यार सपोर्ट बनाए रखें। अब यहाँ पर देखिए आटा जो है हमारा बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हमें डालना होगा आटा में थोड़ा सा नमक और बाकी के मसाले, जिससे कि हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छा चटपटा सा बनके तैयार हो। तो इसमें सबसे पहले डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच के जितना नमक। नमक डालने के बाद इसमें आपको एक पिंच मीठा सोडा ज़रूर डालना है, वो डालिएगा तो ये नाश्ता और भी ज़्यादा खस्ता बनके तैयार होता है। अब इसमें डालेंगे हल्का सा लाल मिर्ची पाउडर और बाकी का मसाला थोड़ा थोड़ा सा करके थोड़ा सा डाल लेंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर और चाट मसाला भी डालेंगे दोस्तों। और इसमें डालेंगे चुटकी भर हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा डाल लीजिए, इससे नाश्ते का कलर जो है बहुत ही अच्छा आता है।
अब सारे चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है। इसमें तेल पहले से ही पड़ा हुआ है तो आप देख लेंगे कि जो आटा आप लिए हैं उसमें मोयन अच्छे से हो गया है या नहीं। यदि कम मोयन लगेगा तो आप थोड़ा सा हल्का सा तेल और डाल सकते हैं। अब इसमें डाले हैं चुटकी भर गरम मसाला और इसके अंदर बहुत सारे मसाले मसाले आपको नहीं डालने, बल हल्का फल्का सा डालिएगा जो आटा जो है नाश्ते का वो फीका ना लगे, उसमें भी अच्छा खासा स्वाद होना चाहिए, तभी ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो आटे को अच्छे से मिक्स कर दिए हैं। अब इसमें डालना है, देखिए दोस्तों थोड़ा सा हल्का सा हमें लग रहा था कि तेल कम है तो थोड़ा सा इसमें और तेल डाल दी हूँ और अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब आटा में थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसको अच्छे से गूँथ लेना है। आटा को ना ही बहुत ज़्यादा गीला करना है और ना ही बहुत ज़्यादा सख्त रखना है, क्योंकि इसमें सूजी भी डला हुआ है तो थोड़ा सा सूजी फूलेगा। अच्छे से आटा को मसल मसल के गूँथिए। तो आटा में पानी थोड़ा थोड़ा सा डाल के अच्छे से यहाँ पर देखिए गूँथ के तैयार कर ली हूँ आटे को। अब आटा में ढक्कन लगा के रख देना है साइड में, जब तक आटा हमारा अच्छे से फूलेगा, इसका जो सूजी है वो भी फूलेगा। उसके पहले चलिए इसको रख देते हैं और आगे की तैयारी जो कि इस नाश्ते के लिए एकदम से मेन ज़रूरी है वो तैयारी कर लेते हैं। तो नाश्ता के यहाँ पर फीलिंग को तैयारी करेंगे, जो नाश्ते में भरेंगे उसका तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर लेना है हमें एक कोई सा भी बर्तन, इसमें डालेंगे चुटकी भर काली मिर्च और डालेंगे इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक। तो जैसे आटा में हम लोग सारे मसाले को हल्का हल्का सा डाले हैं, उसी तरीके से इस वाले मसाले में भी थोड़ा थोड़ा सा इस वाले बर्तन में भी मसाले डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। साथ में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें डाल दीजिए, साथ ही में अदरक, हरी मिर्ची, ये सब चीज़ें जो है ज़रूर से डालिएगा, तभी जाके ये बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनता है नाश्ता। हल्का सा आप अदरक और हल्का सा लहसुन को भी बारीक कट करके डाल सकते हैं। आप चाहें तो लहसुन का अदरक का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी देखिए इसमें सारे मसाले थोड़ा थोड़ा सा डल चुका है। अब इसके अंदर डालना है हमें बॉयल्ड आलू। तो पहले से आलू उबाल के अच्छे से ठंडा करके और रख ली थी, तो आलू बहुत अच्छे से ठंडा होगा तो ये चिपचिपा नहीं होता है, बहुत अच्छा आपका मसाला बनके तैयार होता है। तो यहाँ पर दो आलूओं को इसी तरीके से कद्दूकस करके इसमें डालेंगे। आप चाहें तो आलू को मैश भी कर सकते हैं। मैश करने से कभी-कभार होता है कि आलूओं में गुठली गुठली सा रह जाता है।
अभी आलू को बहुत अच्छे से सारे मसाले के साथ मिक्स कर लेना है। आलू के अंदर भी आप चाहें तो थोड़ा सा नींबू का जूस डाल सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा कि ये गीला नहीं होना चाहिए। गीला हो जाएगा तो फिर ये अच्छा नहीं बनेगा, आपका नाश्ता जो है वो फट जाएंगे। तो चेक कर लेना है, इसमें कोई भी आलू का टुकड़ा तो नहीं रह गया है, तो उसे अच्छे से दबा दबा के यहाँ पर तैयार कर ले रही हूँ। ये वाला नाश्ता बड़े बच्चे सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, तो आप लोग भी एक बार ज़रूर से बनाइएगा। हर हमेशा रोटी सब्जी बनाने का मन नहीं होता है, कभी मन करता है कुछ अलग सा बनाने का, तो आप लोग इस वाले एकदम से आसान वाले नाश्ता को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अब ये मसाला हमारा बनके बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। मसाले को रख देना है साइड में। अब चलिए आटा को चेक कर लेते हैं। आटा भी बहुत अच्छे से फूल गया है। फिर से इसको वापस से थोड़ा सा मसल मसल के सेट कर लेंगे, जिससे कि इसमें पता चल पाए कि आटा हमारा बहुत ज़्यादा टाइट है या बहुत ज़्यादा गीला है। तो देखिए आटा बहुत अच्छा है, ना ही इसमें पानी लगेगा और ना ही पानी ज़्यादा है। तो अभी इसमें से लोई तोड़ लेंगे। आटे का बड़ा लोई भी ले सकते हैं आप, इसका कितना बड़ा बेल सकते हैं उस अनुसार से आप आटा ले लीजिए। और थोड़ा सा इसको गोल गोल कर लेंगे, चिकना सा। तो यहाँ पर आपको सूखा आटा लगा के और एक बड़ी सी रोटी बना लेनी है। और रोटी जो बनाएंगे उसको बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा रखने से ये अच्छा कुरकुरा नहीं बनेगा। तो इसी तरीके से सूखा सूखा आटा लगा के इसको बड़ा कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए रोटी को अच्छा बड़ा कर ली हूँ। रोटी ना ही बहुत ज़्यादा मोटा है ना ही बहुत ज़्यादा पतला है। तो जितना हम लोग रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा पतला रखिएगा। आप रोटी बहुत ज़्यादा पतला वाला बनाते होंगे तो उससे हल्का सा मोटा रखिएगा। अब इसको कट करना है। कट करने के लिए आप ग्लास ले सकते हैं और इस तरीके के कोई भी छोटा कटोरी है तो भी आप ले सकते हैं। इससे क्या होगा, नाश्ता हमारा सारा एक ही साइज़ का बनके तैयार होता है। इसी तरीके से पहले सारे पूरी को कट करके तैयार कर लेते हैं। अब सारे नाश्ते की पूरी को उठा के रख लेना है और ऐसे ही पूरा बना के तैयार करना है। आप एक पूरी यहाँ पर लेंगे और इसके बीच में जो मसाला बना के अभी आपको दिखाई हूँ आलू वाला, उस मसाले को डालेंगे। तो यहाँ पर आप मसाला जो है थोड़ा सा ज़्यादा करके ही डालिएगा, तो इसमें समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी सारे ही टेस्ट आपको मिलेंगे। और अच्छे से चारों तरफ से दबा के इसको बंद कर देना है। बिल्कुल इसका शेप जो है गुजिया वाला आ जाएगा। तो अच्छे से दबा दीजिएगा, अंदर तक ये खुला हुआ नहीं रहना चाहिए। तो ऐसे ही करके सारे नाश्ता को हम लोग पहले तैयार कर लेते हैं। आप अपने मनपसंद का इसमें भर सकते हैं, पनीर भी डाल सकते हैं, मटर डाल सकते हैं, आलू डाल सकते हैं, या कोई हरा सब्जी को भी आप अच्छे से पका के इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सारे नाश्ते को बना के तैयार कर ली हूँ। अब चलिए आपको बनाने का तरीका बताती हूँ कि नाश्ता को हम लोग बनाएंगे कैसे। आप यदि बिना तेल वाला बनाना चाहते हैं तो इसको पानी पे यानी भाप पे पका सकते हैं, लेकिन नाश्ता हमारा अच्छा कुरकुरा बने इसके लिए इसे हमें हल्का सा फ्राई करना होगा। दोस्तों यहाँ पर दो से तीन चम्मच बड़े चम्मच के से तेल डाल ली हूँ पैन में, और तेल अच्छा गर्म हो चुका है। आंच को कम ही रखेंगे और इसमें नाश्ते को डालेंगे एक एक करके। तेल को बहुत धुआं धुआं गर्म नहीं कीजिएगा। यदि तेल बहुत ज़्यादा धुआं धुआं गर्म रहेगा तो नाश्ता ऊपर से कलर आ जाएगा, अंदर से एकदम से कुरकुरा नहीं बनेगा। तो यहाँ पर पाँच से चार से पाँच नाश्ता एक बार में आ जाता है पैन में। अब अच्छे से अलट पलट करते हुए गोल्डन होने तक हमें नाश्ते को फ्राई कर लेना है। एक तरफ से हो जाने के बाद इसको दूसरे तरफ से पलट के अच्छे से कुरकुरा होने तक बनाइए। नाश्ते को खाने के लिए आप कोई भी चटनी बना सकते हैं, जो भी आपको चटनी पसंद है वो चटनी आप बना लें और इसके साथ खाएं। नहीं तो आप केचप के साथ भी इसे खा सकते हैं। बहुत ही अच्छा, बहुत ही ज़्यादा चटपटा बन के तैयार होता है। आंच को कम ही रखेंगे। यहाँ पर देखिए नाश्ता में बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है। अब नाश्ते को निकाल लेना है और बाकी का बचे हुए नाश्ते को इसी तरीके से बना के तैयार कर लेना है। और ये बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा बनके तैयार होता है क्योंकि इसमें सूजी डला हुआ है। तो देखिए दोस्तों, नाश्ता हमारा बनने के बाद कुछ इस तरीके का इसका लुक आएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से कोई नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।